पूरा एपिसोड देखने के लिए सोनी लिव आप डाउनलोड करें सोनी लिव वी लिव तो एंटरें ये उन दिनों की बात है हुँँ, शुकर है कि आज तुने बालो में कम तेल लगाया है वरना असला तेल के डबबे के साथ चल रही हूँ तु चुपचप साइकल जला ना कुझे क्या हुआ है ऐसे गुमसुम क्यों रहती है कुछी नहीं हुआ है अब क्या हुआ अब वो चेन उतर गही है शैद यार इसे भी उतरना था अज ऑगर लेटँगे तुम इसे ला मकलास निकाल डेगी सुन्ना तु उसको चड़ाकर आजा मैं आगे जा रही हूं अर्यर प्रेती लयकिन रूरी ब्लीज प्रेती लेकिन रूरी प्रेती अटीयक है चलो भई चलो यह जाने दो जाने दो कर दो! समीर हाथ धोकर मेरे पीछे पढ़ चुका था पर एक बात तो है मैंने प्यार किया में सुमन की चिठी लाने वाला कबूतर कितना भी हांसम हो मेरी चिठी लाने वाला और भी हांसम था नजर मिलने से शुरू होती थी कहानी प्यार की दिन दो पहर गुजरते थे जब गली में यार की पतंग तेरी छतों पर जब गिराया करते थे तुझे रामायन के बहाने देख आया करते थे ये उन दिनों की बात है ये जिए ऊपर देख रहा है नेना समीर मुझे देख रहा है तो क्या करूं आखे बंद कर दूंश की क्या यार तूभी इसलिए ना सारे लड़के तुझे देख देख भाग जाते है तेरा ना, कुछ करना पड़ेगा तुझे ना, आमेरिकान और सलमान खान की अगली पिक्चर दिखानने पड़ेगी ने ने, वो दिल मुवी है ना, या गान है उसके दिन में अगर चार पाच बार भी सुन लिया ना, तो दिल के लिए अच्छ है तुझे और के कामनी है ना, है ना गिर गया या आसमा तुम मिले जमी मेले तुम है या मैं नहीं एक दफ़ा ये देख ले पूंदोने पूंदोने लम्हों की क्यारी में मुझ में तुझे को है पाया बिन जाने बिन बोले अंजानी डोरी से तुझसे जुडा मेरा साया बहुत रूड है ये आज तेल डलक नहीं आए क्या समीर अरे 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 नमस्ते सर नमस्ते बैठ जाओ भाई तुम लोगों को अलग से कहा जाएगा बूर्णिंग सर तु बैठ जा क्या हो रहा है सर कुछ होई तो नहीं पा रहा है ओ हो मेरे चंकी पांडे इदर आओ आपको बताते हैं क्या हो नहीं हो रहा है बेठा अज की जमाने में तो माबाप बच्चों को डाट भी नहीं सकते टीचर्स तो जाने ही दीजिये मगर उन दिनों टीचर्स को हमारे पेरेंट से खुली छूट थी शिक्षा मंदर में विद्यार्थियों को ऐसा प्रसाद बाठने की पढ़ाई में अच्छा बनने के लिए टीचर्स से पिटाई कंपल्सरी थी चलो अच्छा है कि आज वो प्रथा बंद हो गई पर उन दिनों हमने जो मार खाई उसकी याद अभी भी ताजा है हाँ तो जैसे कि मैंने कल कहा था कि आज हम जैमेट्री पढ़ाएंगे तो सब लोग अपने अपने गंपास बॉक्स लाया हो ना तू लाये क्या? हाँ मैं नहीं लाये तो तू मेरा रख ले? अब सर अब हेमा नहीं लई है इदर आओ बेटा तुम दिखाओ ये क्या लिखा है? दिखाओ आनू और प्रमानू देखो और पड़ो सो बार हाथ उपर करके जाओ सर, बंटी पटेल भी नहीं लाया है ओहू, पटेल साम आजाओ, आजाओ आज घर में कुछ खाया की नहीं? आई खाया, आओ हम खिलाते हैं आपको खड़े हुजाओ यहां पर ये देवी, हम लाया है नहीं, कोशट आफ करदो मैं लेकिन ही आया एक सेम पकाले की होगा, प्रेज सर समीर महेश्वरी भी नहीं लेकर आया ओहो वही समीर महेश्वरी तुमसे हमें यहीं उमीड थी हमें पूरा भरुसा था कि तुम नहीं लिकर आओगे आओ इधर आओ सर मैंने कहताना बहुत बड़ी चंची है लंबे बाल खड़े कॉलर हाँ कॉलर निचे कर आओ सर वो अपनी आप निचे कर आओ तो समीर महेश्वरी ची आप भी यहाँ दागे कर आओ मेरे कदम तेरे निशा मुड़ के देखे रह जाए मुझ में मेरा कुछ ना रहे बस एक दो ही रह जाए निचे कर दम तेरे निशा मुड़ के देखे रह जाए मुझ में मेरा कुछ ना रहे बस एक दो ही रह जाए सुबहा की नीद के जैसे जाने क्यों मैं सोता दो पल तेरे साथ रह के तेरे जैसा होता हूँ मैं तो जिसी हो गई जैसे मैं मानती हूँ कि दोस्ति की है तो वो निभानी पड़ती है वैसे ही अकर गलती की है तो उसकी सजा भी भुगटनी ही पड़ती है मैं चाहती तो समीर को कमपस बॉक्स ना लाने की पनिश्मेंट से बचा सकती थी जैसे उस दिन केमिस्ट्री लैब में सिगरिट फैंकने वाली गलती से बचा लिया था पर वो मेरी गलती थी जिसकी वज़े से वो एक्जाम के पेपर्स चोरी करने वाली इतनी बड़ी गलती कर बैठा एक तरफ में उसके पास जाना चाहती थी और दूसरी और उससे मैं नाराज भी थी जी हाँ, उन दिनों के टीनेजर्स ऐसे ही मिक्स एमोशन्स में जिया करते थे कहाँ था ना, मिक्स्ट फीलिंग्स नेना, तुम इस प्रेम कहानी के भावार्थ को याद करके आई हूँ ना यादे मैंने क्या सिखाया था? सिर्फ लाइने मूजबानी होने से कुछ नहीं होता है समवादों को समझो, भावार्थ समझो ये दीवानी शाम, ये मस्तानी शाम आग बरसी है सावन में पानी का हिलम गाने का मतलब बोली है ना क्या होने ना तुम ठीक तो हो चलो शुरू करो अल बेस्ट तुम्हारे बिना ये जूलियट अधूरी है रोमियो तुम्हारे बिना एक एक पल शुरी की तरह लगता है रोमियो उस समय ना डायलॉक्स का भावर्थ समझा रहा था ना कोई अर्थ, सव्यर्थ, वेकार क्योंकि उस समय मेरी प्रेम कहानी भी रोमियो एंड जूलियट के इस सीन सी ही थी दर्थ था, वो घुसा था इसलिए जो मैं कर रही थी वो एकदम दिल से था अक्टिंग नहीं तुम्हें कमाल कर दिया अब मुझे लगता है कि तुम्हें वाके ही प्यार का भावार्थ समझ में आ गया है अरे तुम्हें यहां देखकर मुझे ऐसे लग रहा था जैसे शेक्स्पियर के जमाने की जूलियट साक्षाद इंग्लेंड से यहां अमधावाद हमारे बीच आ गई है शेव जी के कृपा से मुझे मेरी जूलियट तो मिल गई है नैना लेकिन अब यह रोमयो क्या करूँ जितने भी लड़के थे सबको आजमाया कोई भी ढंका नहीं निकला अब यह रोमयो कहां से लाओ मैं सर्व मैं ट्राइ करूँगा पूरा एपिसोड देखने के लिए सोनी लेव आप डाउनलोड करें सोनी लेव वी लेव तो एंटर्टेन